ठीक है हकिकत कहो तो उनको ख्वाब लगता है हकिकत कहो तो उनको ख्वाब लगता है सिकायत करो तो उनको मजाक लगता है कितने सिध्धत से याद करते हैं उनको एक वो हैं कि उनको ये सब इत्फाक लगता है हाईए दोस्तों मेरे प्यारे विज्यारतियों Welcome to Goswami Mathematics आप लोगों का एक बार फिर से हमारे इस YouTube चैनल Goswami Mathematics पर स्वागत है और सुरू करेंगे आज हम लोग Pipe और Tunky Pipe और Tunky पर अधारित प्रस्ण आज हम लोग करेंगे ठीक है आप लोगों ने समय और कारे का कलास किया है और आज जो हम लोग कलास करेंगे वो समय और कारे का ही भाग है पर सरते इसका नाम है Pipe और Tunky लेकिन इसमें भी सारे रूल समय और कारे के तरह ही लागू होंगे ये समय और कारे से असान है क्यों आसान है क्योंकि इसमें एक ही तरह के कारे करने होते हैं या तो किसी टंकी को भरना होता है या तो किसी टंकी को खाली करना होता है ठीक है तो बिल्कुल समय और कारे के तरह ही है सब कुछ वैसे ही होगा जैसे समय और कारे में होता था समय और कारे में हम लोग कारे की मातरा निकालने के लिए समय का लगुतम लेते थे LCM of Time लेते थे और यहाँ पर भी हमें कारे के मातरा निकालने के लिए LCM of Time लेंगे और चुकि यहाँ पर कारे की मातरा क्या होता है यहाँ पर कारे का मातरा होता है टंकी को भरना टंकी की जो छमता है वही कारे की मात्रा कहलाएगा टंकी 50 लीटर का है 100 लीटर का है यही काम में टंकी को या तो भर देना होता है या तो टंकी को खाली करना होता है मेरे प्यारे विद्यारतियों टायमेंट वर्क में सिर्फ एक तरह का काम होता था positive लेकिन इसमें negative काम भी होगा जैसे टंकी को भरना ये positive काम हो गया टंकी को खाली करना negative काम हो गया एक को प्लस लेंगे एक सेंसी तो दुसरे को क्या लेंगे minus ठीक है चलिए आगे बढ़ते हम लोग सीथे परस्ण क्यों औ लेकिन basic में भी बहुत अच्छे अच्छे प्रस्नों को हम चूच करके लाएं हैं जो exam के लिए काफी important है। बने रहे हमारे साथ last तक और यदि अभी तक हमारे channel को नहीं subscribe किये हैं तो जरूर कर लें। चलिए टाइप 1 में पहला question आप लोग के बीच में आ रहा है आपके screen पर question है एक नल एक टंकी को 25 मिनट में भर सकता है और दूसरा नल उसी टंकी को 50 मिनट में खाली कर सकता है यदि दोनों नल एक साथ खोले जाएं तो टंकी डैस डैस मिनट में भर जाएगी यानि कितने मिन मिनट में भर जाएगी दो नल है बब एक नल ए है इसको मान लिए भरने वाला नल है और ये 25 मिनट में भर देता है पहला नल टंकी को 25 मिनट में भर देता है दूसरा नल है जो 50 मिनट में खाली कर देता है पहला नल एक टंकी को 25 मिनिट में भर देता है दूसरा नल 50 मिनिट में खाली कर देता है हीली 50 मिनिट में खाली कर देता है दोनों एक साथ खोल दिया है तो टंकी कितने दिर में भर जाएगा A 25 मिनिट में भरता है B 50 मिनिट में खाली करता है दोनों को खोला जाए, तो tanky कितने दिर में भर जाएगा, ध्यान देना एक ही tanky में दो नल लगे हुए है ए नल का छमता है कि ये 25 मिनट में पूरे tanky को भर देगा मानलोगोगो ये motor है, ये 25 मिनट में पूरी तरह से tanky को भर देगा पचास मिनट में भी खाली कर देगा ठीक है आईए बच्चों हम लोग बनाते हैं इस question को तो एक fraction method है fraction method से इस प्रस्ण को भी बना सकते हैं fraction method नहीं बना रहे हैं क्योंकि आपको आदा होगा ठीक है LCM method सिखिए यहाँ पर काम का मात्रा निकालना है यानि volume of tanky टंकी कितने लीटर का है टंकी जितने लीटर का होगा वही काम काला आएगा ठीक है तब BT अगर कहीं भी लिखेंगे इस पूरे पार्ट में तब BT का मतलब आप समझ जाना volume of tanky ठीक है बोल्यूम निकालो 25-50 का लगूतम क्या होगा 50 टंकी का volume मान लिया 50 लीटर ये कहां से आया 50 बाबू 50 के जगा पे 100 दूसर कुछ भी मान सकते हैं का ऐसा डाटा माना जाता जो 25-50 से कट जाए 25-50 से कटने वाला सबसे छोटा संख्य इसका लगूतम होगा इसलिए 25-50 का लगूतम निकाले 50 लीटर का टंकी हो गया ये समय दिया गया है अब हम फी CNC निकालेंगे CNC यानि कारे चमता पहला नल ये पचीस मिनट में पूरे टंकी को भर देता है पूरा टंकी के लीटर का है? पचास लीटर का है तो पचीस मिनट में पचास लीटर भरता है तो एक मिनट में भरेगा बव दो लीटर दो लीटर पर मिनट के हिसाब से भर रहा है बी जो है न खाली करने वाला ये पचास मिनट में पूरे टंकी को खाली कर देता है खाली कर रहा है इसलिए इसको माइनस दे दिये पचास मिनट में पूरा खाली कर देता है कितना लीटर पचास लीटर पचास मिनट में पचास लीटर तो एक मिनट में कह लीटर एक लीटर ये एक लीटर खाली करेगा एक मिनट में कहा गया कि दोनों नल को एक साथ खोल दिया गया टंकी कितने देर में भर जाएगी दोनों को खोले अब दोनों को खोलेंगे बाव ये दो लीटर भरेगा ये एक लीटर खाली करेगा दोनों चल रहा है आप बताओ दो लीटर डाल रहे है पानी और एक लीटर चू जा रहा है चू जा नहीं निकल जा रहा है तो कितना लीटर भरा रहा है एक लीटर भरा रहा है एक मिनट में पूरा ठंकी कितने लीटर का है पचास लीटर का एक लीटर एक मिनेट में भरा रहा है तो 50 लीटर भरने में कितना मिनेट लगेगा 50 मिनेट लगेगा कितना लगेगा 50 मिनेट लगेगा ठीक है समझ गए चले आगे चलिए आईए मेरे प्यारे छात्रों ध्यान लगाईए गौर फर्माईए और अगले प्रसन पर आईए अगला प्रसन है बावू एक टैंक नल ए द्वारा पांच गंटे में और नल बी द्वारा चार गंटे में भरा जा सकता है नल सी भरे हुए टैंक को आट गंटे में खाली कर सकता है ठीक है एक टैंकी में तीन लगा हुआ है द्यान देना तीन लगा हुआ है जिसमें नल ए जो है पांच गंटे में भर सकता है और नल बी जो है नल बी बावू चार गंटे में भर सकता है और नल सी जो है ये आठ गं में खाली कर सकता है question में कहा तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो tank को पूरा भरने में कितना समय लगेगा ये 5 गंटा में भरता है भी 4 गंटा में भरता है और C 8 गंटा में खाली करता है तीनों को खोल दिया गया सिधा question है ये बावू volume of tank की निकालेंगे आप उसी तरह का निकालेंगे volume के लिटर का है 5, 4, 8 का लगूतम बताओ 40 लिट होगा तो मान लिया 40 लिटर का tank की है यहां समय दिया गया है कारे छमता निकालेंगे ये 5 गंटा म पूरा 40 लिटर भरता है यानि 8 लिटर भरेगा पर आवर ये 4 गंटा म पूरा 40 लिटर भरता है तो 10 लिटर भरेगा पर आवर ये 8 गंटा म पूरा 40 लिटर भरता है तो 5 लिटर खाली करेगा पर आवर ये खाली करने वाला है ये क्या है बावू खाली करने वाला है 8 गंटा म पूरा 40 लिटर खाली करता है तो एक घंटा में कितना खाली करेगा एक घंटा में खाली करेगा पांच लीटर ठीक है अब कोस्टन में कहा गया है दोस्तों कि तीनों को एक साथ खोल दिया जाता है तो टंकी को पूरा भरने में कितना समय लगेगा तीनों को खोल दे रहे हैं ठीक है अब देखो ये आठ ल पांच खाली कर दिया बच्चों ठीक है तो तीनों को खोले तो आठ भराया दस भराया अठारा भराया अठारा भराया अठारा भरलका में पांच लीटर निकल गया यानि तेरा हे लीटर भराया क्या घंटा में एक घंटा में तीनों नल को एक साथ चलाए एक घंटा तक ती 8 लीटर भरा ये 10 लीटर भरा 18 भरा है लेकिन 5 लीटर पानी निकल गया यानि 13 लीटर भरा है या एक घंटा में भरना कितना है बच्चों 40 तो 40 लीटर भरना है 13 लीटर एक घंटा में तो समय लगेगा 40 बटा में 13 घंटा चुकि अपसन इसी परकार है तो यही उत्तर हो हैं और ध्यान लगाते हैं गौर फर्माते हैं ठीक है न चलिए आपके पास यह assignment होगा नहीं है तो आपको PDF में link दिया गया है वहाँ से आप load कर सकते हैं PDF load कर सकते हैं description में जो link दिया गया है वहाँ से PDF load कर सकते हैं ठीक है पाइप और railway group D के पुछे हुए हैं हमने इस तरह से प्रस्नों को सजाया है सारे previous question है इस तरह से प्रस्नों को सजाया है कि आपका सारा topic भी complete हो जाए और आपके अच्छे प्रस्न भी बन जाए ठीक है हर type के question भी आप सिख लें और सभी important question भी आपके बीच में बन जाए जो important exam में पुछे गए है ठीक है इसलिए बने रहे हमारे साथ और इस चैनल को subscribe कीजिए दोस्तों के बीच share कीजिए like कीजिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और ध्यान लगाते हैं अगले question पर आते हैं तीन number question इसी के जैसा इसलिए 4 पर चलते है ठीक है प्रस्न स्वेंग के 4 आई एक्स और y, 6 और 75 मिनट में गेस के टंकी को भर सकते हैं एक्स पाइप जो है टंकी को पूरे 60 मिनट में भर सकता है और एक पाइप y है जो टंकी को 75 मिनट में भर सकता है जी हां दोस्तों एक साथ मिनट में भर सकता है और वाई पचहतर मिनट में भर सकता है एक आउट लेट जेड भी है एक पाइप जेड भी है ठीक है उसका बात भी कहा गया कि एक स्वाई के अलावा एक पाइप जेड भी है यदि तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया जा तो टंग की पचास मि जेड भी है मतलब वो बाहर निकालने वाला पाइप है अगर जेड को भी खोल दिया जाए एकस वाई के साथ साथ जेड को भी खोल दिया जाए तो 50 मिनट में भर जाता है यानि एकस तो चालू है वाई भी चालू है जेड को भी चालू कर दिया जाए तो जेड क्या है खाली क करने वाला है इसलिए हमने इसको माइनस ले लिया एक्स अकेले भरेगा तो 60 मिनट में वाई अकेले भरेगा तो 75 मिनट में एक्स और वाई के साथ जेड भी लग गया यानि तीनों अगर चल रहा है तो 50 मिनट में भर रहा है अब बच्चों ध्यान देना गौर फरमाना एक्स अकेले भरेगा तो 60 मिनिट वाई अकेले भरेगा 75 मिनिट इनके साथ जेड भी चला दिया गया तो 50 मिनिट का समय लगा तो कहाँ पूर्ण टंकी खाली करने के लिए जेड को कितना समय लगेगा अब अच्छों भोलियूम अब टंकी निकाल लेते हैं भोलियूम ठीक हैं तो 60-75-50 का लगुतम बतादो आप लगुतम यानि LCM 60-50-75 का LCM क्या होगा जो तीनों से कट जाए 300 होगा क्या 300 लीटर तीनों से कट जाएगा ठीक है आप लगुतम निकाल सकते हैं बेसिक से भी तीनों से कटने वाला संक्या 300 लीटर हुआ माना की गैस का टंकी 300 लीटर का है यहां समय दिया गया है हम efficiency निकाल लेंगे X 60 मिनट में पूरा 300 लीटर भरता है तो 50 लीटर भरेगा एक मिनट में Y 75 मिनट में 300 लीटर भरता है तो 75-4-300 तो यह 4 लीटर भरेगा एक मिनट में बच्चों और 50-300 में भाग देंगे तो 6 लीटर भराएगा एक मिनट में अब आप देखो अगर x चलेगा तो 5 लीटर भरेगा, y चलेगा तो 4 लीटर भरेगा, अगर दोनों साथ चले x और y तो 5, 4, 9 लीटर भरेगा, x अगर चलेगा एक मिनट तो 5 लीटर भरेगा, y अगर एक मिनट चलेगा तो 4 लीटर भरेगा, दोनों साथ चलेगा तो 9 लीटर लेकिन X और Y के साथ साथ Z को भी हम चला रहे हैं तो मात्र 6 लीटर ही भरा रहा है बच्चो एक्स और Y के साथ साथ अगर Z भी चला रहे हैं तो मात्र 6 लीटर ही भरा रहा है आप सोचो कि X 5 लीटर भर रहा है Y 4 लीटर तो ये दोनों मिलके 9 लीटर भर रहे हैं लेकिन Z को खो लिटर गैस बाहर निकल जा रहा है भराना चाहिए 9 लिटर ही भराया मात्र 6 लिटर इसका मतलब 3 लिटर निकल जा रहा है निकासी पाइप जेड के द्वारा तो जेड जो है 3 लिटर बावु 5-4-9 होता है लेकिन 3 जोड रहे है तो 6 ही हो रहा है एकस और वाई मिलके 9 हो रहा है लेकिन 3 जोड रहे है तो 6 ही हो रहा है मतलब कितना बाहर निकल जा रहा है 3 बाहर निकल जा रहा है किस के चलते जेड के चलते यानि जेड 3 लिटर एक मिनेट में बाहर निकाल दे रहा है बच्चों तो कुस्चन में कहा कि जेड भरी हुई टं को कितने देर में खाली कर देगा तो भरी हुए टंकी याने 300 लिटर की टंकी है और जट 3 लिटर एक मिनट में खाली करता है तो 300 लिटर खाली करने में जेड को 100 मिनिट लगेगा ठीक है समझे गए बच्चों बहुत अच्छा प्रस्न था ठीक है और अच्छे अच्छे प्रस्न यह तो छोटे प्रस्न है टाइप उन में ही हम लोग आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे चले आगे ठीक है चलिए आए मित्रो मेरे प्यारे विद्यार्थियों दोस्तों भाईयों ठीक है न मिटा देते इसको आते हैं और ध्यान लगाते हैं बच्चो अगला प्रस्न है प्रस्न संक है फाइफ एक टैंक आम तोर पर आठ घंटे भर जाता है लेकिन नीचे के तल में रिसाओ के कारण भरने में दो घंटे और लगते हैं यदि टैंक भरा हुआ है तो रिसाओ इसे खाली कर देगा एक टैंक जो है न अगर चलेगा तो आठ घंटे भर जाएगा उसको भरने वाला नल है ठीक है आठ घंटे भर जाएगा लेकिन नीचे के तल में रिसाओ है टंकी के तली में रिसाओ हो रहा है मतलब पानी चू रहा है नीचे में च्छेद हो गया है टंकी में जिससे पानी चू रहा है ठोपे ठोप ठीक है बाबू ध्यान देंगे एक टंकी में एक पाइप है जो आम तोर पे आठ गंटें भर देता है मानलो भरने वाला एक पाइप है ठीक है तो भरने वाला पाईप का काम है कि टंकी को आठ घंटा में भर देगा भरे वाला है तो आठ घंटा में भर देगा ना लेकिन नीचे के तली में रिशाओ के कारण भरने में दो घंटे और लगते हैं अगर नीचे में रिशाव नहीं हो, नीचे में छेद नहीं हो टंकी में, तो आठ गंटे में पानी भर जाएगा, लेकिन क्या है कि टंकिया में गो छेद हो गया है, जोना से पानी चू रहा है, ठोपे ठोप, ठीक है, तो पानी चू रहा है तो बाबु आठे गंटे नहीं यानि भरने वाला चालू है साथी साथ नीचे से छेद भी चालू है जिसे पानी चूरा है यानि आठ गंटा के बजाए क्या गंटा लग गया दस गंटा जो आठ गंटा भरना चाहिए अगर रिशाओ नहीं होता तो आठ गंटा भरता लेकिन रिशाओ हो रहा है इसलिए दस गंटा लगा, दो गंटा और लगा, तो कहा है, टैंक पूरा भरा हुआ है, तो केवल रिशाओ इसे कितने समय में खाली कर देगा, कहा गया टैंक पूरा भरा हुआ है, तो रिशाओ कितने देर में अकेले खाली कर देगा, अब बचों हुआ ही करेंगे, वोल्यूम आठ दस का लगुतम क्या अग बोलो 40 मान लिया 40 लीटर का टंकी हो गया यहां समय दिया गया तीफिसेंसी निकाल लेंगे भरने वाला 8 गंटा में 40 लीटर भरता है मतलब 5 लीटर भरेगा परावर में लेकिन जब भरने वाला के साथ साथ छेद भी खुला है छेद घटाएग भी खुला है तो 4 लीटर भरा रहा है इसका मतलब भर तो रहे हम 5 लेकिन भरा रहा है चारे यानि छेद से कितना चू जा रहा है बागु एक लीटर चू जा रहा है पानी परावर में तो कहा है पूरा टंकी कितने देर में चूआ देगा छेद अगर टंकी भर जाता है तो तो एक लीटर एक घंटा में छेद से पानी निकल जा रहा है, रीस जा रहा है, तो पूरा 40 लीटर निकलने में कोई घंटा लगेगा, 40 घंटा लगेगा, ठीक है, अच्छा है, माजा है, आईए, मित्रों, मेरे प्यारे, दुलारे, विदे आर्थियों, अगले प्रस्ण प्य लगाते हैं, और ध्यान लगाते हैं, ठीक है ना, अच्छा है ना, माजा है ना, चली, अगला प्रस्ण आपके बीच में पेस किया जा रहा है, आईए, मित्रों, बहुत अच्छा कोस्टन है अगला, ध्यान लगाना, गौर फर्माना, ऐ दिवानी और दिवाना, अगले कुस्चन पे आना, ए और बी, क्रम सब 15 और 12 मिनट में एक टैंक को भर सकते हैं, ए जो है टैंक को 15 मिनट में भर लेता है बाबू, और बी 12 मिनट में भर लेता है, ठीक है, पाइब सी, दो लिटर प्रती मिनट के दर से उस टैंक को खाली कर सकता है, जब टैंक पुन भरा हो, सभी तीनो पाइप एक साथ चालू कर दिया जाए, तो टैंक को भरने में 8 पुनांग, 4 बटा, 7 मिनट लगते हैं, टैंक की छामता क्या है, मित्रो ध्यान दीजेगा, तीन को टैंक है, A अकेले भर सकता है टंकी को 15 मिनट में A को अगर अकेले चलाएं तो 15 मिनट में भर देगा अगर B को अकेले चलाएं तो 12 मिनट में भर देगा बावु एक टंकी C भी है C भी है जिसके बारे में नहीं दिया गया है केतना मिनट में भर सकता है लेकिन ये एक बात कहा गया है कि अगर C को खोलेंगे तो 2 लीटर प्रती मिनट के दर से खाली कर सकता है C खाली करने वाला पाइप है और उसका छमता है कि 2 लीटर प्रती मिनट खाली कर लेगा C 2 लीटर खाली कर देगा के मिनट में? 1 मिनट में Question में कहा गया है, जब tank पूरा भरा हो, सभी 3 o pipe खोल दिया जाता है, तो 8 पुरणांग 4 बटा 7 मिनट लगते हैं, यानि AB, B भी और AB के साथ साथ C भी खोल दिया जाता है, तो 8 पुरणांग 4 बटा 7 मिनट लगता है, कब जब 3 चल रहा है तब 8 साथ 56 बटा में 7 यानि तीनों चला तो साथ बटे में साथ मिनट का वक्त लगा कॉब A, B के साथ साथ C भी चला बच्चों द्यान लगाएंगे कहा गया है कोस्टन में कि टैंक की छमता क्या है, टैंक की छमता कैसे निकलेगा, कैसे कुछ दिया है नहीं, बचो बनाते हैं, ध्यान दीजिए, आप भॉल्यूम मान लीजिए अपने अनुसार, ठीक है, कुछ भी मान सकते हैं, भॉल्यूम अपने अनुसार मान लीजिए, आप भॉल्यूम क्या मानत बट्टा में नीचे वाला का महत्तम अगर लगूतम निकालना होगा तो उपर वाला का लगूतम बट्टम नीचे वाला का महत्तम उपर वाला यानि नुमेरेटर अंस का लगूतम बट्टा में हर का महत्तम 15, 12, 60 का लगूतम क्या होगा? 60 तो 60 लीटर का टंकी होगी, यह हमने माना, कोस्चन में, हम निकाले नहीं, अभी हमने माना है, क्या आएगा हम नहीं जानते हैं, यह समय दिया आगे, आप कारे छमता निकाल लो, यह 15 मिनट में 60 लीटर भरेगा, तही 4 लीटर भरेगा बब वह एक मिनट में, बच्चों ध्या बच्चों ध्यान देने वाली बात है, कि अगर दूगो चलता, तो 9 लीटर भराता, 4, 5, 9 लीटर भराता, लेकिन जब तीनो चलता, तो 7 लीटर भराया, अगर दूगो चलता, तो 9 लीटर भराता, लेकिन तीनो चला, तो 7 लीटर भराया, मतलब कितना लीटर पानी चूरा है, आप बताओ, A और B, ये 4 भरेगा, ये 5 भरेगा, 4, 5, 9 भरना चाहिए, लेकिन भराया कितना, 7, मतलब C जो है न, C जो है, C दो लीटर पर आवर पानी बाहर निकाल रहा है, हमारे अनुसार, प्रस्नक की अनुसार, हम जो बनाएं, उसके अनुसार, 2 लीटर पानी बाहर निकाल रहा है, और कोस्चन में भी कहा है कि C दो लीटर निकालता है प्रती मिनट, सॉरी मिनट में कोस्चन है, C निकालता है दो लीटर प्रती मिनट, हमारे अनुसार A और B मिला के नौ भरते हैं और जब तीनो चलता है तो साते भराता है एक मिनट में, यानि दो को मिलके नौ भर रहे हैं, C को भी खोल दिये तो 7 भ़रा है यानि 2 लीटर पानी चूगे एक मिनट में हमारे अनुसार और प्रस्नक अनुसार भी कितना लीटर, 2 लीटर ही यानि रेशियो में दो और गोस्चन में भी 2, 2 का मान 2, क्या गुना एक गुना, हम्में भोलि öld अब टंकी निकालना भोलियूम कितना है रेशियो में कितना, 60, हमारे रुसाथ, ये constant एका एक से गुणा कर देंगे, यानि टंकी के लिटर का बब, 60 लिटर का है, ठीक है, कोई दिकत, एक बार फीर से समझ लो, ये 15 मिनट में भरता है, ये 12 मिनट में, ये 60 बटा, 7 मिनट में, तीनो का लगुतम निकाले, 60 है, 15 से इसमें भाग दिये, 4 भरा, 12 से इसमें भाग दिये, 5 भरा, इस से इसमें भाग दिये, 7 भरा, ये दोनों मिलके भर रहा है, 9, लेकिन जब तीनों चल रहा है, तो भरा रहा है, 7, यानि केतना लिटर निकल रहा है, 2 लिटर निकल रहा है, ये हमारे हल के अ था आज यहीं तक रखते हैं फिर मिलेंगे अगले टाइप में धन्य बाद अपना ख्याल रखें बाई बाई टेक क्यार और इस वीडियो को खुब सेयर करें